हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, जय मसीह, प्रेज द लॉर्ड। आप सब लोग अच्छे हो? ओके, अगर अच्छे हो तो आओ हमारे साथ मिलके कहो, मसीह में बने रहो और बढ़ते रहो। दोस्तों, आपका मित्र Sanjeev Kumar एक बार फिर से हाजिर है और आप सबों को दिल से स्वागत करता है आपके अपने channel know the truth know the truth में। तो दोस्तों, are you ready for today's learning? Yes, okay, here we go. तो आज का जो हमारा जो संदेश है वो है सफलता या सफलता के ऊपर। संदेश का जो हमारा मुख्य विषय है वो है सफलता या फिर सफलता के ऊपर। तो आज का जो हमारा जो खासकर आधार जो है वो है लुका का किताब, उसका पाँच अध्याय, और उसी में से हम आज चर्चा करेंगे। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं और मैं चाहूँगा कि आप अटेंटिव होके आप कृपया इसे सुनें और ज़रूर आत्मिक जीवन में बढ़ें और अपने जीवन को दूसरे के लिए भी आशीष का कारण बनाएँ। सो लेट्स कंटिन्यू. तो अगर आप लुका का किताब उसका पाँच अध्याय का चार पद में जब आप पढ़ेंगे तो इस प्रकार से लिखा है वहाँ पे, जब वह बातें कर चुका तो शमौन से कहा, गहरे में ले चल और मछलियाँ पकड़ने के लिए अपने जाल डालो। मतलब यहाँ पे प्रभु यीशु मसीह शमौन से कह रहे हैं कि मछलियाँ पकड़ने के लिए क्या है, गहरे में ले चलो। तो ये पद जरूर आप पढ़े होंगे और आगे हम देखते हैं। लेकिन यहाँ पे जो शमौन का जो रिस्पॉन्स है वो इस प्रकार से, आप सुनिए, पांच पद में लिखा है, शमौन ने उसको उत्तर दिया, मतलब प्रभु यीशु मसीह को, हे स्वामी, हमने सारी रात मेहनत की और कुछ ना पकड़ा, तो भी तेरे कहने से जाल डाल देता हूँ। हाँ भैया कर ले, क्योंकि जो बोल रहा है वो क्यों कौन है, हमें भी ऐसा कर लेना चाहिए। यस, एनीवे, चलिए इस कहानी पे फोकस करते हैं और आज का संदेश पे, और आगे बढ़ते हैं। और उसका जब छः पद हम पढ़ेंगे तो रिजल्ट के रूप में देखिए क्या लिखा गया है, और बहुत ही खूबसूरत पद है, आप कृपया इसे ध्यान से आ, आ, गौर करें और देखें। छः में इस प्रकार से लिखा है, जब उन्होंने ऐसा किया तो बहुत मछलियाँ घेर लाए और उनके जाल फटने लगे। और फिर जब हम आगे पढ़ते हैं तो देखिए, और आगे सात पद में जब आप पढ़ेंगे तो यहाँ पे लिखा है, इस पर उन्होंने अपने साथियों को जो दूर नाव पर थे संकेत किया कि आकर हमारी सहायता करो, और उन्होंने आकर दोनों नावें यहाँ तक भर ली कि वे डूबने लगे। तो और लास्ट पद पांच अध्याय का आठ में इस प्रकार से लिखा है, जरा ध्यान से सुनिए। आठ में क्या अब यहाँ पे लिखा है, लिखा है, यह देखकर शमौन पतरस यीशु के पांव पर गिरा और कहा, हे प्रभु, मेरे पास से जा, क्योंकि मैं पापी मनुष्य हूँ।
क्योंकि इतनी मछलियाँ के पकड़े जाने से उसे और उसके साथियों को बहुत अचंभा हुआ। एक बार फिर से मैं दोहराना चाहता हूँ, उसके साथियों को बहुत अचंभा हुआ। क्यों? इतनी मछलियाँ पकड़े जाने के द्वारा। तो मैं विश्वास करता हूँ कि आप सो नहीं रहे हैं। अगर आप सो रहे हैं तो बोलिए हालेलुया। सोए हुए लोग बोलिए हालेलुया। नहीं, मुझे विश्वास है आप में से कोई लोग सो नहीं रहे हैं और बहुत ही ध्यानपूर्वक आज के संदेश को, आज का मंथन को सुन रहे हैं। तो हमने पहले ही आपको बताया था कि आज का जो हमारा जो मुख्य हेडिंग है और जो मुख्य हमारा जो मंथन करने का जो चर्चा वाला जो विषय है वो क्या है? सफलता या फिर सफलता के ऊपर। तो दोस्तों, आज हम ऐसे संसार में, समय में जी रहे हैं जहाँ पे ये बताया जा रहा है कि सफलता ही सब कुछ है। मैं आशा करता हूँ कि आप हमारे बातों के साथ एग्री हैं। बिल्कुल, आज ऐसे समय में जी रहे हैं जहाँ पे हर एक एरिया में परफेक्शन का डिमांड है। सफलता ही सब कुछ है ये कह के सिखाया जा रहा है। समाज में सफलता या सफल होना एक आइडेंटिटी बन गया है। लेकिन बहुत दुख की बात है कि ये नहीं बताया जा रहा कि सफलता ही सब कुछ नहीं है। दुख की बात यह है कि ये नहीं बताया जा रहा कि सफलता ही सब कुछ नहीं है। और परिणाम परि, परिणाम के रूप में ये होता है कि जिन्हें सफलता हाथ नहीं लगता है वो क्या है, टूट जाते हैं और ऐसे बिखर जाते हैं कि उनका जीवन में कोई आशा ही नहीं रह जाता है। क्योंकि वो अपने आप को संभाले भी तो कैसे। उनके दिलो दिमाग में एक ही बात आ, फिट कर दिया गया कि सफलता ही सब कुछ है और ये नहीं बताया जाता है कि आप असफलताओं में भी कैसे हमें दृढ़ रहना है या फिर असफलता को कैसे सफलता में बदलना है। दोस्तों, आज यही हमारा मेन मुद्दा है जो मैं आपको समझाना चाहूँगा कि सचमुच में सफलता ही सब कुछ नहीं है। दोस्तों, मुश्किलों का आना पार्ट ऑफ लाइफ है और मुश्किलों से निकलना आर्ट ऑफ लाइफ है और ये आर्ट बहुत कम लोगों को पता है। एक बार फिर से मैं रिपीट करना चाहता हूँ, आप ज़रा ध्यान दीजिए कि मैं कह क्या रहा हूँ। इस संदेश से हमारा बहुत फिट बैठता है ये सेइंग, मुश्किलों का आना पार्ट ऑफ लाइफ है और मुश्किलों से बाहर निकलना आर्ट ऑफ लाइफ है, एक कला है।
और वो कला सिर्फ नेगेटिविटी के तौर तरीके से सिखाया जा रहा है और उसे आ, सही मायने में समाज को सिखाया नहीं जा रहा है। वो यही सिखाया जा रहा है कि सिर्फ सफलता ही एक बड़ा आर्ट है। दोस्तों, आज का जो अध्याय लिया गया था उससे आप सीख ही रहे होंगे या समझ रहे होंगे, अगर इतना आसान होता सफलता सबके हाथ लग जाना, तो आज असफलता का क्या है, मौका ही नहीं रहता लोगों के जीवन में, या फिर किसी को हाथ ही लगना नहीं था। दोस्तों, कई बार ये हम सोचते हैं कि हम अपने बल से, हम अपने बुद्धि से, हम अपने धन से, हम अपने ज्ञान से सफलता को हासिल कर लेंगे। लेकिन आप सोचिए, सोचने का समय और आ, पूरा फ्रीडम आपको है, क्या ऐसा सचमुच में होता है? यहाँ पे आपने देखा शमौन के जीवन से जो मछुआरा था, उससे अच्छा और कोई मछली मारने वाला मेरे ख्याल से उस समय नहीं होगा। और उसको पता था कि कौन सा समय में मछली मारना चाहिए और कौन सा समय में आ, उसका मेहनत का फ़ायदा हो सकता है। और वो उस दिन क्या है, रात भर मेहनत किया, बट फिर भी क्या हुआ, असफलता हासिल लगा। मतलब ये तो बिल्कुल तय है कि आप अपने ज्ञान, आप, आप अपने तजुर्बे, आप अपने बुद्धि, आप अपने धन से सफलता को प्राप्त नहीं कर सकते। तो फिर कैसे? दोस्तों, आप समझ ही रहे हैं बातों को। देखिए, सफलता जो चीज़ है ये एक बहुत ही अनोखा अनुभव है, ये बहुत ही अनोखा अनुभव है। और आप अगर इस पे ज़रा सोचें कि आप या बहुत सारे लोग प्राप्त क्यों नहीं कर पाता है। अगर हम अपने मेहनत, धन, पैसा, ताकत से अगर ये हासिल कर सकते हैं या कर सकते थे तो क्यों नहीं कर रहे हैं? दोस्तों, सफलता देने वाला हमसे बढ़कर कोई और है, हमसे ऊपर है जो सफलता जीवनों में देता है, वो और कोई नहीं है, वो है प्रभु यीशु मसीह। हाँ, आप चौंकिए नहीं, आप इस घटना से देख सकते हैं कि एक अच्छा टैलेंटेड मछुआरा जिसको पता है कि किस समय मछली पकड़ा जा सकता है, और वो बहुत कम बार ऐसा, मतलब कि ऐसा नहीं हुआ होगा कि वो, लेकिन रात भर मेहनत करने के बावजूद भी उसे आ, मछली हासिल नहीं हुआ। तो हमारे और आपके लिए एक आज बहुत बड़ा लेसन ये है कि हम अगर आप अपने क्षमता, अपने शक्ति, अपने बुद्धि, अपने ज्ञान से सफलता को चाहेंगे, और आपको पता ही है कि उसका रिजल्ट क्या है, निराशा है।
निराशा। लेकिन हमसे ऊपर है, हमसे ऊपर मतलब जो सफलता देने वाला है। मैं, मेरा कहने का मतलब ये है, हमसे ऊपर कहने का मतलब यहाँ नहीं कि हम कुछ हैं, लेकिन मैं यही कह रहा हूँ कि जो सफलता देने वाला है उसका नाम है प्रभु यीशु मसीह, क्योंकि वो आपके आपके लिए चिंता करता है, वो आपसे प्रेम करता है, वो आपकी हर एक ज़रूरतों को जानता है और वो पूर्ति करना जानता है। आपका छोटे और बड़े बात सब जानता है। आपका छुपा हुआ चीज़ उसके लिए खुला है। आपका हर एक विचार, हर एक बातें को वो जानता है और आपको क्या ज़रूरत है वो ये भी जानता है। तो दोस्तों, सफलता हमारे और आपके जीवन में देने वाला प्रभु यीशु मसीह है और वो जानता हमारे लिए और आपके लिए बेस्ट क्या है। वो आपके तनावों को भी जानता है। तो मैं आज यही एंकरेज करना चाहता हूँ कि उस प्रभु यीशु मसीह से आप सफलता प्राप्त करें जो बेहिचक देता है। आप असफल हैं, अपने जीवन में हो गए हैं, आप तनाव में हैं, निराशा में हैं, बेचैनी में हैं, और ये आपका लास्ट होप नहीं होना चाहिए, अंत नहीं होना चाहिए। क्योंकि जब आप हारते हैं, क्योंकि वचन में लिखा है कि टूटे और पिसे हुए मन वाले परमेश्वर के लिए क्या है, बलिदान के समान है। और वचन में ये भी लिखा कि जितनों ने उसकी ओर दृष्टि की उसका मुंह कभी काला नहीं हुआ। सो दोस्तों, आज आप सफलता का राज को जानिए और ये भी जाने कि सफलता ही सब कुछ नहीं है। अगर सफलता कुछ है तो वो प्रभु यीशु से मिलता है। आपने यहाँ पे देखा कि किस प्रकार से एक नया खुशी, एक नया अनुभव अनुभव करने और सीखने को मौका मिला पतरस को। वो अपने आप एक घमंड उनके जीवन में क्या है, वो कॉन्फिडेंस थे कि यार मैं एक मैं मछुआरा हूँ, मुझे पता है, लेकिन फिर भी उन्होंने प्रभु यीशु मसीह का बात मानकर जाल डाला। तो प्रभु यीशु मसीह का दस्तक आपके जीवन में सही समय पे होता है। दोस्तों, अगर आप किसी चीज़ों से निराश हैं, परेशान हैं, हताश हैं, उदास हैं, आपको ये लग रहा है कि मैं बहुत समय से ये काम कर रहा हूँ, मुझे सफलता नहीं मिल रहा है, मुझे ऐसा होना चाहिए था, मुझे ये करना चाहिए था, दोस्तों आज प्रभु यीशु मसीह आपको कह रहा है कि आप अपना चिंता परेशानी मुझे मुझे दो, मेरे ऊपर दो, क्योंकि उसका ख्याल प्रभु यीशु मसीह करता है। और सफल होने का कुंजी प्रभु यीशु मसीह है, सफलता देने वाला प्रभु यीशु मसीह है। रिजल्ट के रूप में आपने देखा ही कि बहुत ढेर सा मछलियाँ आया, यहाँ तक कि जाल फट फट गया, फटने लगा और दोस्तों को भी हेल्प करना पड़ा जाल खींचने में। तो दोस्तों, अगर सफलता कुछ है तो वो है प्रभु यीशु मसीह। अगर सफलता एक प्रॉब्लम है तो सॉल्यूशन प्रभु यीशु मसीह।
आप निराश ना होएं, हताश ना हों। और जिस प्रकार से पतरस के जीवन में खुशी आया और उसको जानने का मौका मिला प्रभु यीशु मसीह के बारे में, आज हमारे और आपके जीवन में एक बुलाहट है। अगर आपके माइंड को ये आदत लग गया, दिल को कि परफेक्शन ही सब कुछ है, तो आपको ये भी पता हो जाना चाहिए आपके माइंड और आपके दिलों को वो परफेक्शन और सफलता देने वाला प्रभु यीशु मसीह है। वो ऐसे डिमांड अगर आपके मनों को समाज ने फिट कर दिया कि सफलता ही एक ब्रांड है, एक सब कुछ है, प्रभु यीशु मसीह के पास उसका हल है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ, विश्वास करता हूँ कि आप हमारे इस संदेश को समझने की कोशिश कर रहे हैं और मैं आप सबों को उत्साहित करना चाहता हूँ कि आप इसे समझें कि सफलता देने वाला आपके ताकत, आपके ज्ञान, आपके बुद्धि, आपके धन नहीं है। सफलता परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह देता है। हर एक अच्छी वस्तु परमेश्वर की ओर से आती है और वो आपसे प्रेम करता है, आपका चिंता करता है, इसलिए आपके लिए भला काम भी करना चाहता है और वो जानता है। सो दोस्तों, stay blessed and stay safe and request you to don't forget to subscribe my channel, like and share for sure. So soon I will meet you in next video. Till then, bye bye, take care.